हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 से देखने वाले हैं। कह रहा है integral of one by e to the power x plus में e to the power minus x d x. एक काम करते हैं, यहाँ पर ये देख रहे हैं e to the power minus x है, तो आप इसे ऐसे नहीं लिख सकते हैं one by e to the power x plus में इसे one by e to the power x लिख सकते हैं, पावर माइनस में नीचे आया तो प्लस में हो गया डी एक्स। नीचे एलसीएम ले लेते हैं, तो इंटीग्रल ऑफ वन बाई नीचे एलसीएम होगा e to the power x आ जाएगा e to the power two x और प्लस का वन डी एक्स। ये ऊपर चला जाएगा ना, ये e to the power x, यानी इंटीग्रल ऑफ आ जाएगा e to the power x by में one plus e to the power two x आप इसे लिख सकते हैं। अब इसके बाद देखिए हम लोग ऐसे तो लिख सकते हैं ना, integral of e to the power x by में one plus e to the power x का स्क्वायर इसे कर सकते हैं। अब इसमें हम लोग पुट कर देते हैं e to the power x को टी। चलिए अब इसे डिफ्रेंशिएट करते हैं विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो e to the power x का e to the power x equal to में dt और बाई में dx, यानी आ जाएगा e to the power x d x equal to में dt। चलिए तो यहाँ से देखिए integral of e to the power x d x आपका dt हो जाएगा और नीचे है आपके पास वन प्लस इसे t माने है ना, तो t का स्क्वायर, तो इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ आ जाएगा आपका यहाँ से tan inverse t, tan inverse t और प्लस सी, टी का वैल्यू इसमें पुट कर दीजिए, यानी हो जाएगा tan inverse e to the power x और प्लस का सी, यही आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन 19 देखिए, इंटीग्रल ऑफ कॉस का पावर सेवन एक्स बाई में साइन एक्स डी एक्स। एक काम करते हैं, कॉस का पावर सेवन एक्स है ना, इसको कॉस स्क्वायर एक्स का क्यूब और इंटू में कॉस एक्स कर सकते हैं और नीचे आपका बाई में इसका साइन एक्स है डी एक्स। अब यहाँ कॉस स्क्वायर को साइन में बदल दीजिए, वन माइनस का साइन स्क्वायर एक्स का पावर थ्री और बाई में यहाँ पर साइन एक्स इंटू में कॉस एक्स डी एक्स। अब इसमें पुट करते हैं हम लोग साइन एक्स को टी और इसे डिफ्रेंशिएट कर देते हैं विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, तो साइन का differentiation cos, cos x equal to में डी टी और बाई में डी एक्स, यानी कि यहाँ से आ जाएगा cos x d x equal to में डी टी। तो यहाँ इंटीग्रल ऑफ वन माइनस क्या हो जाएगा टी का स्क्वायर और पावर में थ्री बाई में टी और एक कॉस एक्स डी एक्स जो हो गया यह डी टी हो गया। चलिए ऊपर ए माइनस बी का होल क्यूब लगा देते हैं, तो हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग ए क्यूब यानी कि वन का क्यूब, ठीक है, वन का क्यूब माइनस का बी क्यूब यानी कि टी स्क्वायर का क्यूब है ना, और माइनस का थ्री ए स्क्वायर बी और प्लस का three a b square, formula में लगा दिया, और नीचे आपका टी है डी टी। तो ऊपर आप इसे लिख सकते हैं, अरेंज कर दे क्या, ये देखिए वन, और इसको पहले लिख देते हैं फिर टी स्क्वायर वाले को माइनस थ्री टी स्क्वायर, फिर ये प्लस का थ्री टी का पावर फोर हो जाएगा और फिर माइनस का टी का पावर सिक्स और बाई में टी डी टी। चलिए सब में अलग अलग डिवाइड कर देते हैं तो हो जाएगा integral of one by t d t minus three integral of t square by t d t plus three integral of t का power four by t d t minus integral of t का power six by t d t. यानी अभी से लिख सकते हैं integral of one by t d t minus three into integral of t हो जाएगा डी टी कट जाएगा, प्लस में थ्री इंटू में इंटीग्रल ऑफ टी का क्यूब डी टी और माइनस इंटीग्रल ऑफ टी का पावर फाइव डी टी। चलिए अब इसके बाद देखिए क्या आता है, इसका तो हो जाएगा log t minus three t square by two plus three t का पावर कितना हो जाएगा फोर और बाई में फोर और माइनस टी का पावर सिक्स और बाई में सिक्स, तो वन बाई सिक्स यहाँ देते हैं और प्लस में सी। अब टी का वैल्यू हमने क्या पुट किया था साइन एक्स, तो साइन एक्स अब यहाँ हर एक जगह रख देते हैं, यानी कि log of sine x minus में three by two sine square x plus का थ्री बाई फोर साइन का पावर फोर एक्स माइनस का वन बाई सिक्स साइन का पावर सिक्स एक्स और प्लस का सी, यही आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन ट्वेंटी देखिए, हमें इंटीग्रल निकालना है sine x into sine two x into में sine of three x d x. अच्छा एक काम कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे इंटीग्रल ऑफ, यहाँ पर हम लोग टू से डिवाइड और टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसमें से साइन टू एक्स को अलग करो और साइन थ्री एक्स को और साइन एक्स को एक साथ ले लेते हैं। एक्चुअल में हमें करना क्या होगा, ये जो प्रोडक्ट में इनको सम में डिफरेंस में अलग अलग टर्म में स्प्लिट कर देना होगा। तो अब ये अब हमने थ्री एक्स और एक्स को क्यों लिया, टू एक्स को क्यों नहीं लिया, क्योंकि देखिए थ्री एक्स और एक्स का सम इवन होगा और डिफरेंस भी इवन होगा, इसलिए ऐसा किया। टू साइन ए इंटू में sine b, two sine A sine B, ये किसका फॉर्मूला होता है, तो two sine A sine B की बात करें तो ये हो जाएगा cos of A minus B minus में cos of A plus B के लिए, ये इसका फॉर्मूला होता है। चलिए तो अब यहाँ पे लगा देते हैं, अप्लाई कर देते हैं one by two integral of sine two x ऐसे रहने दीजिए, यहाँ पे क्या हो जाएगा cos of A minus B, three x में से एक्स गया आपका टू एक्स और माइनस में थ्री एक्स प्लस एक्स यहाँ जाएगा, यहाँ पे कॉस ऑफ फोर एक्स है ना जी। चलिए अभी इनसे मल्टीप्लाई कर जाता है वन बाई टू, यहाँ पर साइन टू एक्स इंटू में cos two x d x फिर minus one by two integral of sine two x into में cos four x d x. एक काम करते हैं, फिर से टू से डिवाइड टू से मल्टीप्लाई करते हैं, वन बाई फोर यहाँ हो जाएगा, टू से डिवाइड करेंगे यहाँ तो, और टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो two sine two x cos two x d x minus one by four, यहाँ पे भी टू ले लेते हैं। अच्छा एंगल जो बड़ा है उसको ले लेते हैं पहले, कॉस फोर एक्स और इंटू में साइन टू एक्स। तो हम लोग पढ़े एक फॉर्मूला यहाँ पर, sine two A equal to में होता है two sine A cos A, और एक और फॉर्मूला पढ़े हैं two cos B sine A, किसका फॉर्मूला होता है ये, तो साइन ए प्लस बी और माइनस में साइन ए माइनस बी, ये होता है फॉर्मूला। तो दोनों जगह अप्लाई करते हैं, वन बाई फोर ये पहले वाले पर जगह साइन टू ए वाले पे, यानी कि साइन टू इंटू में two x minus one by four integral, यहाँ पे क्या हो जाएगा, आ जाएगा ये फॉर इस फॉर्मूले के according sine A plus B यानी कि sine six x minus sine A minus B यानी कि साइन टू एक्स, ठीक है, डी एक्स। चलिए आप अलग अलग यहां से कर लेते हैं, तो one by four integral of sine of four x, फिर minus one by four integral of sine of six x, और फिर minus minus plus one by four integral of sine of two x. इतना ही ना होगा जी। चलिए अब यहां पर हम लोग इंटीग्रेट कर देते हैं, ठीक है। तो यहां से वन बाई फोर साइन का कॉस हो जाएगा माइनस का, और फोर एक्स का फोर डिवाइड में minus one by four sine का माइनस कॉस हो जाएगा और सिक्स एक्स का सिक्स डिवाइड में plus one by four sine का माइनस कॉस हो जाएगा इंटीग्रल और टू एक्स का टू डिवाइड में, अब प्लस सी, यानी कि यहां से यह आपका आ जाएगा minus of one by sixteen या माइनस का cos four x by sixteen ऐसे भी लिख सकते हैं, minus minus plus cos six x by twenty four और plus minus minus cos two x by आपका एट हो जाएगा और प्लस में सी, यही आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी वन नंबर, हमें इंटीग्रल निकालना है cos x cos two x cos three x d x का। हमें स्प्लिट करके अलग अलग फंक्शन के सम और प्रोडक्ट भी इसे पहले तोड़ना होगा। एक काम करते हैं, टू से डिवाइड और टू से मल्टीप्लाई करते हैं। कॉस टू एक्स को अलग रखते हैं, इसमें कॉस थ्री एक्स को और कॉस एक्स को एक साथ ले लेते हैं और इसमें टू लगा देते हैं। टू से डिवाइड किया मैंने और टू से मल्टीप्लाई भी किया, देख रहे हैं दोनों जगह बैलेंस कर दिए। ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि थ्री एक्स और एक्स का सम सम होगा, सम जो होगा इवन होगा और डिफरेंस भी इवन होगा, इसलिए फॉर्मूला पढ़ते हैं two cos A cos B का क्या होता है property, cos A plus B और प्लस में कॉस ए माइनस बी।
तो इस प्रॉपर्टी को यहाँ अप्लाई करते हैं। One by two cos two x, यहाँ हो जाएगा क्या, कॉस ए प्लस बी यानी कि कॉस फोर एक्स और plus cos A minus B यानी कि कॉस टू एक्स आ जाएगा। यहाँ अलग अलग मल्टीप्लाई कर, कर करते हैं। One by two integral of, इसमें करेंगे तो cos four x into cos two x, बड़े वाले को पहले और छोटे वाले को बाद में लिख देते हैं, प्लस में one by two cos square two x, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद देखिए इसमें टू से डिवाइड और टू से मल्टीप्लाई, तो यहाँ फोर आ जाएगा, two cos four x cos two x, फिर से यहाँ two cos A cos B का फॉर्मूला लग गया, plus one by four integral of two cos square two x. यहाँ देखिए ये फिर से वही फॉर्मूला गया और यहाँ पे टू कॉस स्क्वायर थीटा का हम लोग पढ़े हैं, ये one plus cos two two theta का फॉर्मूला होता है। यहाँ वन बाई फोर, यहाँ पे फिर से वही लगा देंगे, two cos A cos B का क्या बताया था मैंने अभी ऊपर, देखिए cos A plus B plus cos A minus B, तो ये अप्लाई करते हैं तो हो जाएगा यहाँ कॉस ए प्लस बी यानी कि कॉस सिक्स एक्स और plus cos A minus B यानी कि cos two x d x plus one by four two cos square cos two x है तो यहाँ पे हो जाएगा वन प्लस का कॉस टू इंटू में टू एक्स यानी कि फोर एक्स हो जाएगा डी एक्स। चलिए अब इसमें अलग अलग स्प्लिट कर देते हैं। यहाँ हो जाएगा one by four integral of cos six x d x plus one by four integral of cos two x d x plus one by four integral of one d x plus one by four integral of cos का फोर एक्स डी एक्स। तो यहाँ देखिए वन बाई फोर कॉस का साइन आ जाएगा और सिक्स एक्स का सिक्स, वन बाई फोर यहाँ साइन टू एक्स हो जाएगा और टू एक्स का टू डिवाइड में plus one by four one का एक्स हो जाएगा plus one by four cos का साइन और फोर एक्स का फोर डिवाइड में और प्लस में सी। तो फाइनली आप इसे सजा के थोड़ा सा लिख सकते हैं। पहले ये देखिए ना एक्स बाई फोर वाले को ले लेते हैं, प्लस में इसको ले लीजिए साइन सिक्स एक्स बाई में सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, फिर फोर एक्स वाले को ले ले क्या, हाँ फोर, फोर एक्स वाले को ले लेते हैं, साइन फोर एक्स बाई में फोर फोर जा सिक्सटीन और फिर इसको लेते हैं टू एक्स वाले को, साइन टू एक्स बाई में फोर टू जा एट और प्लस का सी, यही आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए twenty two number, integral of sine x plus का कॉस एक्स बाई में root under sine two x दिया हुआ है, ठीक है, इसका इंटीग्रल निकालना है। तो एक काम करते हैं हम लोग यहाँ पर, इंटीग्रल ऑफ ऊपर sine x plus cos x है, नीचे इसको थोड़ा सेट करते हैं, रूट अंडर प्लस का वन और माइनस का वन और प्लस में sine two x d x. कोई दिक्कत तो नहीं है, वन ऐड किए वन सब्ट्रैक्ट किए। इंटीग्रल ऑफ ऊपर है आपके पास साइन एक्स प्लस का कॉस एक्स, नीचे रूट के अंदर में यहाँ वन, अंदर से माइनस कॉमन कर लेते हैं, यहाँ से माइनस कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, वन माइनस का साइन टू एक्स, ठीक है, डी एक्स। अगले स्टेप में देखिए, इंटीग्रल ऑफ ऊपर है आपके पास साइन एक्स प्लस का कॉस एक्स, नीचे रूट अंडर वन माइनस, इस वन को आप चाहेंगे तो यहाँ लिख सकते हैं साइन स्क्वायर एक्स प्लस का कॉस स्क्वायर एक्स, और फिर माइनस साइन टू एक्स को चाहेंगे तो यहाँ पर लिख सकते हैं two sine x cos x, लिख सकते हैं ना, डी एक्स। ध्यान से देखिएगा, इंटीग्रल ऑफ ऊपर है आपके पास साइन एक्स प्लस का कॉस एक्स और बाई में नीचे देखिए रूट अंडर वन माइनस, ये साइन ए माइनस बी के फॉर्मूले पे है कि नहीं, sine x minus cos x के ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे, यानी कि आ जाएगा यहाँ पे साइन एक्स माइनस का कॉस एक्स का होल स्क्वायर। अब अगर हम इसको पुट कर दें साइन एक्स माइनस के कॉस एक्स को टी और इसे डिफ्रेंशिएट करें विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो साइन का डेरिवेटिव कॉस और कॉस का माइनस का साइन, माइनस का साइन इक्वल टू में डी टी और बाई में डी एक्स। तो यहाँ से देखो तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि साइन एक्स प्लस का और प्लस में कॉस एक्स, और इस डी एक्स को इधर लेके चले आओ तो आ जाएगा इक्वल टू में डी टी। तो देखिए तो इंटीग्रल अब ऊपर डी टी हो गया और नीचे हो जाएगा रूट अंडर वन माइनस का टी स्क्वायर। तो ये किसका फॉर्मूला है, साइन इनवर्स का ना, साइन इनवर्स टी और प्लस सी। टी का value sine x minus cos x है, यहाँ रख देते हैं, यानी हो जाएगा sine inverse sine x minus का कॉस एक्स प्लस में सी, यही आपका आंसर हो जाएगा। समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी थ्री में इंटीग्रल ऑफ हमें निकालना है साइन एक्स माइनस का कॉस एक्स बाई में रूट अंडर में साइन टू एक्स दिया हुआ है। एक काम कर सकते हैं, इंटीग्रल ऑफ ऊपर साइन एक्स माइनस का कॉस एक्स है, नीचे एक काम करते हैं रूट के अंडर में ही यहाँ हम इसे लिख सकते हैं इस तरह से, वन प्लस में sine two x minus one कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इंटीग्रल ऑफ ऊपर है साइन एक्स माइनस का कॉस एक्स, अच्छा इसको चाहो ऊपर वाले को तो आप एक काम करो, इसे यहाँ कर सकते हो इसे माइनस का कॉस एक्स और प्लस का साइन एक्स, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और नहीं तो वैसे भी रहने दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आगे प्रोसेस है इसलिए मैं पहले ही कर दिया। नीचे आप इसे देखिए, वन को साइन स्क्वायर एक्स प्लस का कॉस स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं और साइन टू एक्स का two sine x cos x और फिर माइनस वन डी एक्स। ऊपर से इसमें से माइनस कॉमन कर लो, बाहर कर लो, तो ऊपर हो जाएगा यह कॉस एक्स माइनस का साइन एक्स और नीचे देखिए रूट के अंदर में हो जाएगा ये यहाँ से यहाँ तक sine x plus cos x का होल स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। अब इसमें पुट कर देते हैं हम लोग sine x plus cos x को टी, डिफ्रेंशिएट करिए विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, तो साइन का कॉस और कॉस का माइनस का sine into d x equal to में डी टी। तो यही देखो cos x minus sine x आ गया ना ऊपर, इसलिए मैंने पहले ही माइनस कॉमन कर लिया था। माइनस ऊपर हो जाएगा डी टी और नीचे हो जाएगा root under t square minus one square. तो one by root under x square minus a square के फॉर्म में आपको मैंने फॉर्मूला बता रखा है, ठीक है। ये किसका फॉर्मूला था, माइनस है तो माइनस, यह log of log of t plus में root under t square minus का वन का स्क्वायर हो जाएगा, अब प्लस सी। टी का वैल्यू क्या था जी, साइन एक्स प्लस का कॉस एक्स, यहाँ रख देते हैं, क्या हो जाएगा minus of log sine x plus का कॉस एक्स, ठीक है, प्लस रूट अंडर यहाँ हो जाएगा आपका sine x plus cos x का स्क्वायर और वन का स्क्वायर वन और प्लस सी। तो इसको तोड़ेंगे तो ध्यान से देखिए क्या होगा, minus of log sine x plus का कॉस एक्स, ठीक है, और प्लस का इसको इस, यहाँ देखो ए प्लस बी के होल स्क्वायर पे तोड़ते हैं तो हो जाएगा यहाँ पे sine square x plus cos square x plus two sine x cos x और माइनस का वन प्लस सी। देखो sine square plus sine square x plus cos square x, इसका वैल्यू वन, तो प्लस वन और माइनस वन कट जाएगा, यानी माइनस ऑफ लॉग यहाँ पे बचेगा साइन एक्स प्लस का कॉस एक्स और प्लस में देखो इसका वन और ये वन हट जाएगा, ये बचेगा root under two sine x cos x, यानी कि root under sine two x का फॉर्मूला हो जाएगा वो, और प्लस में से यही आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं twenty four number, integral of one by में sine of x minus a sine of x minus का बी और यहाँ पे डी एक्स, ठीक है। अब इसके बाद ध्यान से देखिए, इसको हमें इंटीग्रेट करना है। एक काम कर सकते हैं हम लोग, ऊपर थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर यहाँ पे कांस्टेंट से डिवाइड और मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। मैं एक काम करता हूं, साइन ए माइनस बी से डिवाइड कर लेता हूं और साइन ए माइनस बी से मल्टीप्लाई कर लेता हूं। कोई दिक्कत तो नहीं है ना इससे करने से, कोई दिक्कत नहीं है। और बाई में जो है वो मैं लिख देता हूं, कांस्टेंट है, मैंने डिवाइड और मल्टीप्लाई कर लिया, ठीक है। अब इसके बाद देखिए ऊपर थोड़ा सा हम लोग सेट करेंगे साइन ए माइनस बी को। वन by sine A minus B है, कांस्टेंट है। ऊपर देखिए क्या करता हूं मैं, साइन ए माइनस बी को हम चाहेंगे तो हम इस तरह से नहीं लिख सकते हैं क्या, यहाँ लिख सकते हैं कि साइन ऑफ, यहाँ लिख देते हैं x माइनस का b माइनस x माइनस का a। देखिए ब्रैकेट हटेगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो प्लस का a और माइनस का b, और यहाँ x से x कट जाएगा, और नीचे जो है वहाँ पर लिख देते हैं sine x minus A sine x minus B. ऊपर यहाँ पे साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगाते हैं, जो कि हम लोग पढ़े formula sine A minus B का, sine A cos B minus का कॉस ए साइन बी। इसी प्रॉपर्टी को अप्लाई करते हैं। वन बाई में sine A minus B integral of क्या हो जाएगा, साइन ऑफ एक्स माइनस का बी कॉस एक्स माइनस का A minus cos x minus का बी साइन एक्स माइनस का ए, और नीचे जो है उसको रहने देते हैं sine x minus A into में साइन एक्स माइनस का बी डी एक्स। अब यहाँ से अलग अलग डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। One by sine A minus B तो ये कांस्टेंट है, इसको ऐसे रख देते हैं। या इंटीग्रल ऑफ हो जाएगा sine of x minus B cos of x minus A divide by sine of x minus का a sine of x minus का बी माइनस, यहाँ डी एक्स देते हैं, integral of cos of x minus B into sine of x minus A by में sine of x minus A sine of x minus का बी डी एक्स। अब ब्रैकेट यहाँ पे बंद कर देते हैं। देखो क्या कटने वाला है, यहाँ पे देखिए ना sine of x minus B x minus B cut जाएगा। यहाँ पे देखिए ना आपका sine of x minus A x minus A cut जाएगा, तो one by sine of A minus B, फिर ब्रैकेट में इंटीग्रल ऑफ, यहाँ पे देखिए तो कॉस बाई साइन कॉट हो जाएगा ना जी, cot x minus A d x, फिर minus integral of cos by sine cot हो जाएगा कॉट एक्स माइनस का बी डी एक्स। तो कॉट का इंटीग्रल हम लोग जानते हैं, देखिए one by sine A minus B bracket के अंदर देखिए क्या हो जाएगा, log of sine x minus का ए माइनस ये log of sine x minus का बी हो जाएगा इसका कॉट का इंटीग्रल। तो, तो माइनस में तो लॉगरिथम में डिवाइड में ना चला जाता है, तो one by sine A minus B into में log of sine of x minus A by में साइन ऑफ एक्स माइनस का बी और प्लस में सी, यही आपका आंसर हो जाएगा। समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 25 नंबर, हमें इंटीग्रल निकालना है वन बाई में cos of x minus A into में cos of x minus B d x. यहाँ पे हम लोग एक काम करते हैं, constant sine A minus B से डिवाइड और यहाँ ऊपर मल्टीप्लाई भी कर लेते हैं। ठीक है, कांस्टेंट है और बैलेंस करने के लिए ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया। Cos of x minus A into में cos of x minus B d x. चलिए एक काम करते हैं, one by sine of A minus B integral, यहाँ पे साइन ए माइनस बी को यहाँ पे थोड़ा सेट करते हैं, साइन ऑफ एक्स माइनस का बी माइनस में एक्स माइनस का ए लिख सकते हैं। ठीक है, फिर वही आ जाएगा, सॉल्व करेंगे अंदर तो। और नीचे आपके पास है cos x minus A into में cos x minus B d x. अब इसमें हम लोग ऊपर यहाँ पे साइन ए माइनस बी का प्रॉपर्टी लगाते हैं, साइन ए माइनस बी का पढ़े आप लोग, sine A cos B minus का कॉस ए साइन बी। चलिए अप्लाई करते इसे, one by sine A minus B, ये तो कांस्टेंट है, इंटीग्रल ऊपर फॉर्मूला लगा दीजिए, तो हो जाएगा साइन ऑफ एक्स माइनस का b cos of x minus का ए माइनस यहाँ पे हो जाएगा कॉस ऑफ एक्स माइनस का b sine of x minus का ए, और बाई में जो है वो cos A x minus A into में कॉस एक्स माइनस का बी। अब यहाँ से अलग अलग डिवाइड करते हैं फ्रैक्शन को, यहाँ हो जाएगा ये वन कांस्टेंट है, one by sine A minus B, यहाँ हो जाएगा integral of sine x minus B into में cos x minus A by में कॉस एक्स माइनस ए और इंटू में कॉस एक्स माइनस का बी, फिर minus integral of cos of x minus B sine of x minus A by में cos of x minus A into cos of x minus B d x. Bracket बंद करते हैं। यह देखिए तो कॉस, यहाँ cos of x minus B cos of x minus B cut जाएगा, यहाँ cos of x minus A cos of x minus A cut जाएगा, यहाँ बच जाएगा one by sine of A minus B इंटीग्रल यहाँ पे क्या आ जाएगा, cos by sine, sine by cos tan हो जाएगा, टेन ऑफ एक्स माइनस का b d x minus integral of यहाँ हो जाएगा टेन ऑफ एक्स माइनस का ए डी एक्स। तो आपको याद होना चाहिए टेन का दो तरह से होता है, एक तो सेक के फॉर्म में भी है और एक आपका कॉस के भी फॉर्म में है, ठीक है। तो one by sine A minus B cos वाले लगा देते हैं, टेन का क्या होगा, माइनस का log of cos x minus b, ये माइनस का होगा तो माइनस में प्लस यहाँ लिख देते हैं, log of cos x minus a. तो देखो तो यहाँ पर ये प्लस में है, ये माइनस में है, तो डिवाइड में ना चला जाएगा, तो हो जाएगा यहाँ पे, और प्लस में सी कांस्टेंट बाहर ले लेते हैं, one by sine x A minus B क्या हो जाएगा यहाँ पे, log of, log of cos x minus a by में कॉस एक्स माइनस बी, है ना, ये प्लस वाला ऊपर हो जाएगा माइनस वाला नीचे, और प्लस में सी, यही ना आपका आंसर हो जाएगा।